सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। I hope सभी बढ़िया होंगे। तो आज मैं आपको जो वैकेंसी की अपडेट बताने वाला हूं भाई, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये अपडेट है। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना। और यहाँ पे देखिए, आज मैं आपको जो अपडेट बताने वाला हूँ, यहाँ पे आपको जो वैकेंसी की अपडेट देखने को मिलेगी, यहाँ पे gas authority of India limited द्वारा ये वैकेंसी देखने को मिलेगी। ये एक पीएसयू है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको जो फॉर्म भरने से लेकर के और इसकी जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है उसका प्रोसेस मैं आपको ए टू जेड यहाँ पे बताने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, डिप्लोमा कर रखा है इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो आपको 1100 से प्लस यहाँ पे जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिलेंगी फॉर यहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसी का नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों कैसे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, इसका जो अप्लाई का प्रोसेस है वो कैसे है, तो सभी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। एंड यहाँ पे जो आपको पोस्ट देखने को मिलेंगी भाई, काफ़ी बढ़िया बढ़िया लेटेस्ट पोस्ट निकाली गई हैं ऑफ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के थ्रू। तो यहाँ पे जो है असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट देखने को मिलेगी, जूनियर इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगी, साइट इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगी, ठीक है, इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के पद पर जो वैकेंसी देखने को मिलेगी, टेक्नीशियन के पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पे काफ़ी बढ़िया जो है सीटीसी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है, तो यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स इसमें फॉर्म भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फिर वो फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है, दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए फॉर्म भर पाएंगे। इसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, इसमें एप्लीकेशन कैसे फॉर्म को भरना है, सारी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, अगर आपने आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन या फिर बी बीटेक कर रखा है, ठीक है, तो भी आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरते समय आपको कौन-कौन से टॉपिक्स को, कौन-कौन से पॉइंट को ध्यान में रखना है, जब आपका फॉर्म गलत ना हो, ठीक है, तो उनके लिए आपको पूरा वीडियो एंड तक देखना है, तभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पे करंट सीटीसी जो आपको देखने को मिलेगा 14 लाख रुपए पर एनुअल तक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। एंड इसमें जो बेसिक डिटेल्स, बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या है, चलिए मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको बता देता हूँ और आपको समझा देता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे GAIL Junior Engineer Recruitment 2024 और इसमें जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, यहाँ पे 1145 पदों पर यह वैकेंसी जो है वो निकाली गई है, जो कि ऑफिशियली फ्रेशर नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है। अब इसके थ्रू जो वैकेंसी निकाली गई है, ये वैकेंसी जो आपको देखने को मिलेगी, मैं आपको बता देता हूँ, परमानेंट ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। बिल्कुल रेगुलर पोस्टों पर यह वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। साथ ही साथ न्यू रिक्रूटमेंट है, न्यू नोटिफिकेशन है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ITI, diploma, graduation, B BTech वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो Application Last Date है क्या है, सभी जानकारी मिलेगी आपको यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से जो है आपको सारी जानकारी बताई गई है। तो कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है एंड then कैसे आपको फॉर्म को आवेदन करना होगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगी। यहाँ पे आपको कैसे क्या करना है, कितनी पोस्ट है, लास्ट डेट क्या है, इसमें एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है, सारी डिटेल्स को यहाँ पे बताया गया है। तो एक बार यहाँ पे जरूर से चेक कर लेना। बात करेंगे दोस्तों इसकी जो बेसिक डिटेल्स है उसके बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं बड़ौदा गैस recruitment 2024 डिटेल्स इन्फॉर्मेशन के बारे में हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, Total Post है, अप्लाई मोड है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, ठीक है, लास्ट डेट क्या है इसकी, तो सभी जानकारी आपको यहाँ पे जो है स्टेप बाय स्टेप आपको देखने को मिलेगी। बात करें इसमें पोस्ट नेम के बारे में तो काफ़ी सारी पोस्ट जो है निकाली गई हैं, ठीक है। ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन है उसके थ्रू भी मैं आपको पूरी जानकारी यहाँ पे बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। यहाँ पे देख पाएंगे असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट देखने को मिलेगी, ठीक है, जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर ये आपको देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है, डिप्टी मैनेजर की पोस्ट है, जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर इंस्ट्रूमेंटेशन की पोस्ट है, टेक्नीशियन मैकेनिकल के अंदर पोस्ट है, इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के अंदर पोस्ट आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये काफ़ी सारी जो पोस्ट निकाली गई हैं, यहाँ पे आपको विभिन्न प्रकार के पदों पर वैकेंसी देखने को मिल रही है। साथ ही साथ आपको आगे पूरे विस्तार से मैं डिटेल बताने वाला हूँ। यहाँ पे हम बात करें अप्लाई मोड की, तो यहाँ पे जो अप्लाई मोड करना होगा, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फीमेल कैंडिडेट हो, ऑनलाइन के माध्यम से ही आपको फॉर्म यहाँ पे भरना है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। बात करें इसमें जॉब टाइप की, तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपको जॉब टाइप जो देखने को मिलेगा, बेसिकली यहाँ पे जो आपको परमानेंट वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है रेगुलर पोस्टों पर, ये आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बात करें इसमें सैलरी के बारे में, तो सैलरी भी काफ़ी तगड़ी यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे असिस्टेंट मैनेजर की जो पद पर वैकेंसी निकली है, इसमें सीटीसी पर एनुअल देखने को मिलेगी छः लाख बीस हज़ार रुपये। असिस्टेंट मैनेजर के पद पर ये देखने को मिलेगी आपको छः लाख बीस हज़ार पर एनुअल, ठीक है। और यहाँ पे डिप्टी मैनेजर की आप देख सकते हैं नौ लाख उनचास हज़ार रुपये पर एनुअल। यहाँ पे ऐसे ही काफ़ी सारी पोस्टों कर उनके आगे आगे आपको जो सैलरी है वो देखने को आपको मिल जाएगी। एंड बात करें इसमें एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पे देखिए 18 से लेकर के और 32 वर्ष के जो उम्मीदवार हैं वो आवेदन कर सकेंगे। साथ ही साथ इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैंने आपको बताया कि अगर आपने आईटीआई, डिप्लोमा या फिर ग्रेजुएशन कर रखा हो, ठीक है, बीए, बीएससी, बीकॉम, एमए, एमकॉम कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। अगर आपने बी बीटेक भी कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकेंगे। अब इसमें आवेदन करने का प्रोसेस कैसे है वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ थोड़ी देर में, तो वीडियो को यार लाइक कर देना। अगर आपने हमारे WhatsApp Channel ग्रुप या फिर टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, जरूर से कर लीजिएगा, वहाँ पे हम सबसे पहले अपडेट आपको करा देते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में अगर बात करें तो देखिए कोई भी फीस आपको नहीं देनी है, चाहे वो जनरल ओबीसी कोई भी कैंडिडेट हो, ठीक है, एससी एसटी कैंडिडेट हो, तो भी आपको कोई चार्ज नहीं देना है।
यहाँ पे आपको लोकेशन जो देखने को मिलेगी बड़ौदा गुजरात के अंदर ही लोकेशन देखने को मिलेगी, क्योंकि वहीं पर ये प्लांट है, कंपनी है, ठीक है। तो वहीं पर ही आपको जॉब लोकेशन देखने को मिल रही है। Selection Process की हम बात करें तो यहाँ पे Selection Process भी आपको देखने को मिलेगा। बात करें इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में तो देखिए यहाँ पर जो आपको इंपॉर्टेंट डेट्स देखने को मिल रही हैं 23 दिसंबर से स्टार्ट हुई हैं, जिसकी लास्ट डेट आपको 12 जनवरी 2024 देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसमें How To Apply की, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो चलिए मैं आपको अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो स्टेप बाय स्टेप करके आपको दिखा देता हूं। तो गाइज ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले गूगल पर आना है। गूगल पर जब आओगे तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे जो दिखेगा ना सर्च बार का ऑप्शन, इस सर्च बार के ऑप्शन पे जो है यहाँ पे आपको टाइप करना होगा Online Job तक। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ Online Job तक। अब मैंने सर्च किया, सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे जो फर्स्ट टैब दिख रही है ना भाई, ये वाली Online Job तक, ठीक है, W W W dot online job तक डॉट ऑनलाइन। आपको क्या करना है, ये वाली टैब जो दिख रही है इस पर आपको आना है और इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो जो मैंने आपको पोस्ट बताई थी ना, ये देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट ओपन हो चुकी है। अब आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो मैंने आपको पूरी बेसिक डिटेल्स बताई थी वो खुल के यहाँ पे ओपन हो जाएंगी आपके सामने। और यहाँ पे देखिए आपको नीचे आओगे तो यहाँ पे लिंक दिखेगा Apply Online का, डाउनलोड नोटिफिकेशन का। अब जैसे ही यहाँ पे Apply Online का जो लिंक दे रखा है ना, इस पर आप जैसे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुल के ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे बड़ौदा गैस लिमिटेड द्वारा जो ज्वाइंट वेंचर आपको देखने को मिलेगा gas authority of India limited द्वारा, यहाँ पे आपको जो जॉब पोजीशन देखने को मिलेंगी, ये आपको यहाँ पे मेन पॉइंट दिया गया है। यहाँ पे जो आपको इस, जो बार दे रखी है ना भाई, ये देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। इस वाली जो टैब है ना यहाँ पे आपको, तो यहाँ पे जॉब आईडी को मेंशन किया गया है, जॉब पोजीशन को सीटीसी पर एनुअल में, और इसमें qualification, category, job type, location, आपको जॉब पोस्टिंग कब की गई है, इसकी लास्ट डेट क्या है, तो सभी जानकारी आपको यहाँ पे बताई गई है। स्टेप बाय स्टेप आप यहाँ पे सारी डिटेल्स को देख सकते हैं। अब जैसे मैं बात करूँ यहाँ पे जॉब पोस्ट जो है असिस्टेंट मैनेजर की, इसमें करंट सीटीसी छः लाख बीस हज़ार रुपये देखने को मिलेगी। इसमें क्वालिफिकेशन अगर आपने बी बी टेक कर रखी है इन कंप्यूटर साइंस से, ठीक है, या फिर आपने एम सी ए भी कर रखा है तो भी आप इस पोस्ट के लिए जो है यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है कि उनकी पोस्ट के सामने ही क्वालिफिकेशन को मेंशन किया है और सीटीसी को भी मेंशन किया है। कैटेगरी जो आपको देखने को मिलेगी, ये यहाँ पे आपको कैटेगरी देखने को मिलेगी इस इंडस्ट्री के अंदर में। जॉब टाइप जो देखने को मिलेगी रेगुलर बेसिस पे ये वैकेंसी है। लोकेशन बड़ोदरा के अंदर देखने को मिलेगी। इसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट आपको 12/1/2024 देखने को मिलेगी। ये यहाँ पे बटन दे रखा है, इस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं।
एंड इसमें और भी यहाँ पे काफ़ी सारी पोस्ट देख नीचे जो है आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, जो कि बी, बी टेक, डिप्लोमा या फिर ग्रेजुएशन वाले भी उम्मीदवार हैं तो उनके लिए भी आप देख पाएंगे। ये जो पोजीशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये जूनियर एग्जीक्यूटिव की, ठीक है, मैन, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के अंदर ये आपको डिपार्टमेंट के अंदर देखने को मिल रही है। इसमें चार लाख बीस हज़ार पर, आ, पर एनुअल तक यहाँ पे सीटीसी देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपने ग्रेजुएशन कर रखा है इन एनी डिसिप्लिन के अंदर तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पे क्या है कि ये फिक्स टर्म्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये नौकरी आपको देखने को, ये वाली पोस्ट जो है वो देखने को मिल रही है। बड़ोदरा के अंदर ये आपको लोकेशन देखने को मिलेगी। बारह एक चौबीस इसकी लास्ट डेट है। अप्लाई बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही आपको बहुत सारी वैकेंसी देखने को मिलेंगी। बीबीए कर रखा है आपने या फिर एमबीए कर रखा है तो आप यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव एचआर की पोस्ट है इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। लोकेशन बड़ोदरा के अंदर देखने को मिलेगी। ये भी आपको फिक्स टर्म्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपको पोस्ट देखने को मिल रही है। बारह एक दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे आपने देखिए यहाँ पे M com, C A, C M A या फिर एम बी ए कर रखा है तो एग्जीक्यूटिव जो अकाउंट्स की पोस्ट है इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपने देखिए बात करें हम यहाँ पे टेक्नीशियन के पदों पर, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो आपको पोस्ट ये देखने को मिल रही है ना, जूनियर इंजीनियर इंस्ट्रूमेंटेशन की पोस्ट, इसमें करंट सीटीसी तीन लाख साठ हज़ार रुपये देखने को मिलेगी। इसमें आपने डिप्लोमा या फिर आईटीआई कर रखी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसकी जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है आपको बारह एक दो हज़ार चौबीस देखने को मिलेगी। लोकेशन आपको बड़ोदरा के अंदर ही देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे इसका प्लांट और कंपनी यहाँ पे ही है, तो आपको यहीं पे रिलोकेट होना पड़ेगा, यहीं पे जाकर के काम करना है, ठीक है, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। एंड ऐसे ही यहाँ पे आईटीआई अगर आपने कर रखी है तो यहाँ पे टेक्नीशियन मैकेनिकल के अंदर जो पोस्ट है इसमें आपको तीन तीन लाख साठ हज़ार रुपये पर, पर एनुअल सीटीसी आपको देखने को मिल रही है। इसमें देखिए यहाँ पे लोकेशन भी आपको यहाँ बड़ोदरा के अंदर आपको देखने को मिलेगी, जिसमें यहाँ पे तेईस बारह दो हज़ार तेईस से जो पोस्ट स्टार्ट हुई हैं वो आपको देखने को मिल रही हैं। लास्ट डेट आपको बारह एक दो हज़ार चौबीस देखने को मिलेगी। अप्लाई बटन पे क्लिक करके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ये जो पोस्ट आपको निकाली गई है इसमें आपको मैं पोस्ट में अप्लाई करके एक आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है। तो मान लीजिए आपको टेक्नीशियन मैकेनिकल की जो पोस्ट है इसमें आपको आवेदन करना है, तो ये जो अप्लाई बटन दे रखा ना इस पर आपको क्लिक करना है। Then जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का जो पेज खुल के ओपन होगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे बड़ोदरा गैस लिमिटेड द्वारा जो ऑफिशियली पेज निकाला गया है ना, ऑफिशियली पेज जो आपको देखने को मिलेगा, इसमें आपको यहाँ पे बताया गया है जॉब डिटेल्स के बारे में और अप्लाई के बटन यहाँ पे दे रखे हैं तो उसके बारे में। अब यहाँ पे देखिए आपको लोकेशन और post, CTC, discipline, job location, job responsibility सभी कुछ आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। अब मान लीजिए आपको इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड है, अप्लाई करना चाहते हैं, तो ये जो आपको अप्लाई का बटन दे रखा है ना भाई, यहाँ पे ऊपर जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। Then जिस जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुल के यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब अपना यहाँ पे जो रिज्यूम है वो आपको सबमिट करना है। कैसे सबमिट करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पे दे रखी है पूरी डिटेल्स, जो कि आपको आपके सामने आपको जो स्टार मार्क दे रखा होगा उन कॉलम को आपको भरना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो आपको फर्स्ट नेम, यहाँ पे लास्ट नेम, यहाँ पे अपनी डीओबी, यहाँ पे आपको जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। टोटल ईयर ऑफ एक्सपीरियंस कितना है, ठीक है, करंट डेस्टिनेशन क्या है आपकी वो आपको देना है, आपकी ईमेल आईडी क्या है, आपका करंट एड्रेस क्या है, ठीक है, और आपका जो स्टेट है वो आपका स्टेट कौन सा है, सिटी कौन सी है, पिन कोड क्या है। रिज्यूम को एक अपलोड करना है। रिज्यूम को अगर आप अपलोड करना, आप सॉरी रिज्यूम अगर आपको बनाना नहीं आता है तो बहुत सारे प्ले स्टोर पे जाकर के आपको एप्लीकेशन मिल जाएंगे, आप वहां पे जाकर के उन ऐप्स के थ्रू आप अपने रिज्यूम को सबमिट कर सकते हो, वहां पे बना सकते हो। और आपके लिए यहाँ पे जो हायर क्वालिफिकेशन है वो क्या है वो आपको यहाँ पे देना ही है। मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पे अटैच करना है, ठीक है। अगर आप अपने बारे में देना चाहते हो तो उसके लिए आप यहाँ पे दे सकते हो, यहाँ पे पैराग्राफ के थ्रू और यहाँ पे हेडिंग के भी थ्रू दे सकते हो। उसके बाद इनके टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो करते हुए I agree पे टिक करना है। Then उसके बाद यहाँ पे सबमिट बटन दे रखा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह से जो है मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप करके बता दी, एक पोस्ट आपको फुल फिलअप करके दिखा दिया, ठीक। सेम आपको इस तरह से ही जो पोस्ट निकाली गई है इसी तरह से आपको फो, फोन में या फिर आपके लैपटॉप के थ्रू आप आराम से फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर आपका कोई भी डाउट हो किसी प्रकार का तो कमेंट कर लेना, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। वरना जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई तो जरूर से कर लेना।